एक तरफ कांग्रेस मध्य प्रदेश में कमलनाथ के भाजपा में जाने की बुरी खबरों से जूझ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ राजस्थान में भी भाजपा बड़ा खेला करने वाली है। खबर आ रही है कि सोनिया गांधी के राजस्थान से राज्यसभा प्रत्याशी बनाए जाने के बाद कांग्रेस पार्टी को विधायकों और वरिष्ठ नेताओं के टूटने का डर सता रहा है। चर्चा है कि भाजपा यहां बड़े उलटफेर की तैयारी कर रही है। कांग्रेस के आधा दर्जन से अधिक वरिष्ठ नेता विधायक दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं। सी डब्ल्यू सी के सदस्य और पूर्व कैबिनेट मंत्री महेंद्रजीत सिंह मालवी, लालचंद्र कटारिया, उदयलाल आंजना और राज्य मंत्री रहे राजेंद्र यादव सहित सात से अधिक विधायक नेताओं के कांग्रेस का दामन छोड़ने की चर्चाएं चल रही हैं। इस हलचल से पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहित कई वरिष्ठ नेताओं की धड़कनें बढ़ गई हैं। कांग्रेस के विधायक टूटने से क्या सोनिया गांधी के राज्यसभा के निर्वाचन में कोई फर्क पड़ेगा? विपक्ष को और भी बैकफुट पर क्यों लाना चाहती है भाजपा? भाजपा अपनी रणनीति में सफल रही तो लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के सामने कई बड़े संकट आ सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस पार्टी में अंदर खाने तूफान मचा हुआ है और मेल मुलाकातों पर एक दूसरे के संपर्क पर भी नजर रखी जा रही है। कांग्रेस को अंदाजा नहीं था कि सोनिया गांधी के राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन भरने के बाद राजस्थान में ऐसा सियासी संकट खड़ा हो जाएगा। सोनिया गांधी के प्रत्याशी बनने के कारण इस राज्यसभा चुनाव से कांग्रेस की प्रतिष्ठा जुड़ गई है। विधायकों की संख्या के लिहाज से कांग्रेस के पास फिलहाल उन्नीस वोट अधिक हैं, लेकिन राज्यसभा के लिए राजस्थान से सोनिया गांधी के पर्चा भरने के बाद खुद के खेमे में ऐसा माहौल और बयानबाजियों के चलते प्रदेश कांग्रेस को पूरे देश में शर्मिंदा होना पड़ रहा है। राजधानी जयपुर की खबरें हैं कि पूर्व कैबिनेट मंत्री लालचंद्र कटारिया, बागड़ क्षेत्र के बड़े नेता और पूर्व कैबिनेट मंत्री महेंद्रजीत सिंह मालवीय, पूर्वी राजस्थान से राज्य मंत्री राजेंद्र यादव सहित अर्जुन सिंह बामनिया, नानालाल निनामा और रमीला खड़िया जैसे विधायकों के भाजपा से संपर्क में होने की खबर है। भाजपा सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस के और भी कई विधायक और नेता उसके संपर्क में हैं। उधर राजस्थान में उपजे इस सियासी संकट के डैमेज कंट्रोल के लिए एक बार फिर अशोक गहलोत को जिम्मेदारी सौंपी गई है। वरिष्ठ नेता और सोनिया के नजदीकी होने के नाते पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत डैमेज कंट्रोल को लेकर सबसे अधिक सक्रिय नजर आ रहे हैं। वे अपने राजनीतिक अनुभव का इस्तेमाल कर रहे हैं और विधायकों, नेताओं को कांग्रेस से जोड़े रखने के लिए मुलाकात के साथ उनसे संपर्क भी कर रहे हैं। गहलोत ने पिछले दिनों विधायक अर्जुन सिंह बामनिया, नानालाल निनामा और रमीला खड़िया को जयपुर बुलाकर बातचीत की थी।
अब सबसे अहम सवाल यह है कि यदि कांग्रेस के विधायक टूटे तो सोनिया गांधी के राज्यसभा के निर्वाचन पर क्या कोई फर्क पड़ेगा? इसका जवाब है नहीं। राज्यसभा में राजस्थान से तीन सीट खाली हुई हैं और इतने ही प्रत्याशियों की ओर से पर्चा भरा गया है। कांग्रेस से सोनिया गांधी और बीजेपी से मदन राठौर और चुन्नीलाल गरासिया तीन सीट पर तीन ही प्रत्याशी होने के कारण इनका राज्यसभा चुनाव में निर्विवाद निर्वाचन होना तय है।